हमारी पहली सांस से आखरी सांस तर जब तक कि हमारी मृत्यू नहीं हो जाती तब तक हमें दूद दिलाती है और कभी उसका एहसान नहीं बताती है इसलिए पहली मां हमारी गव माता है और आज हम देख रहे हैं ऐसी कौन सी समस्या है जिसका समाधान हमारी गव माता से नहीं है और इस स्थान पर ये स्थान इतना पावन इसकी महिमा का वक्षान अपनी वानी के द्वारा तो असंभव है कि वहती असंभव है कुछ नहीं जा सकता क्यूंकि इस स्थान पर रह करके रहने मात्र से आधी समस्या तो ऐसी खत्म हो जाती है प्रत्यक्ष प्रमाण है हमारी माता जी उनको दमा की बड़ी समस्या है परन्तु इस स्थार पर आने के बाद आदी समस्या खतम अभी तक घर में रहती तो थोड़ा बहुत कुछ काम किया तो समझो सांस उनकी बढ़ने लगी और कहते अब तो हम कुछ नहीं कर सकते और यहां तो आनंदी से बड़ी हमाता जी के साथ बोजन प्रशादी बना दे हैं सब को प्रेम से खिला रही है तो यह इस इस्थान का प्रभाव है यह उधारन हमारे सामने धैसली हमने आपको बतलाया कि यहां पर रह करके आपके आदी समस्या खतम और आदी जो है तो बाबाजी औ अखतमा पूंग इसथान का प्रभाव में बैठ कर के हम गव कथा सुन रहे हैं यह हमारी सव्भागि अजो हुआ को में यह पहली कथा सब कि अच्छी अच्छी विवस्ताइं होता है पर आनन्द जो यहां बैटकर कथा कहने में है वो आज तक तो हमें नहीं बिला यह पहली वार का हमारा अनुभव है अच्छा पहली माता तो जान ली अब दूसरी माता कौन सी है तो का भया गव कथा में ऐसा वर्णन आता है कि पहली माता तो हमारी गव माता है पर जो दूसर मानी दूसरी माह नंबर आ गया है क्यूंकि हमने इस संसार में जिस में सब्च्वा लेकर आये तो आप हमारा ही होगा क्योंकि नौ माता हैं पहली मां तो गव माता अब दूसरी मां कौन से हैं तो यहां पर गव कथा में वर्णन आता है कि जो दूसरे नंबर पर है वो मां है धर्थी माता जन्म देने वाली माता का नंबर भी दूसरा नहीं है क्योंकि जन्म तो मां दे देगी पर उसके बाद इस अंसार में यह जब तक उम्र है तब तक सांत रहेगे उसके बाद हमें छोड़ कर चली जाएगी तो फिर हमारा लालन पालन कौन करेगा कौन करेगा मारा फिर हमारा जो पालन पोशन करने वाली मा है तो वो है धरती माता इसलिए भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं कि दूसरी माता जो है वो है धरती माता इसके द्वारा ही हमें अन्य की प्राप्ति होती हैं धर्ती माता के द्वारा ही हम अपने पेट को आज भर पा रहे हैं जो प्रशादी हम पा रहे हैं वो धर्ती माता की देन हैं अच्छा एक बात यहां पर देखी जाए कि इस मा में कितनी सहन सीलता है जिसके उपर रहकर के हम कितना पाप कर रहे हैं मलमूत्र का त्याग कर रहे हैं उसके बाद भी यह सहन कर रहे हैं उसके बाद भी आप किसी व्यक्ति के ऊपर जरा मल का त्याग करके देखें कहने में सर्म की बात है पर सोची उस बात को किसी से यदि अपन कुछ भला ही बुरा कह देते उसमें जगड़ा हो जाता है तो यहां तो इस मा के ऊपर हम मल का त्याग कर रहे हैं मूत्र का त्याग कर रहे हैं उसके बाद भी उसमें सहन सीलता है इसलिए दूसरे नमर पर धर्तिम आता है और कहा गया है यदि जिस व्यक्ति को इस बात का अनवव हो और इस चीज का पश्चाताप करना हो कि इस मा के उपर रहे करके हम पाप कर रहे हैं तो यदि इस पाप का पश्चाताप करना है तो मा नर्मदाजी के घाट पर बैट करके कि आप इस चीज का मन ही मनपश्षाताप करें हिο conviction wodности कुध TIM में तो इतना सामर्ष है कि आप हमें सब कुछ प्रदान करती है पर हम आप से उख्षमा मांगते हैं कि इस संशार में रहे करें हम यी पाफ कर रहें इस पाफ से हमें मुक्त करा यह पाप हम कर तो रहे हैं लेकिन हम इस पाप से मुक्ति भी दिला रहे हैं इसलिए कहा गया कि जो दूसरी माँ है वह है धर्की माता अब कहा गया कि तीसरी माता कौन सी है तो कहा गया कि इस पुरान में वणन आया है तीसरी माता जो है अब आया माताओं का नमबर कि तीसरी माँ है जन्म देने वाली 碌़ क्योंकि जब तक जन्म मा नहीं देगी जब तक हमारा लानन पोषण नहीं करेगी तब तक हम इस संसार में आ भी नहीं सकते इसलिए जन्म देने वाली मा कितना कश्ट सहन करती है हमको इस संसार में लाने के लिए ये दर्द ये पीड़ा मा ही जान सकती है तो जिस माने हमें संसार को दिखाया है वो मान है कहा जो इन बातों को अच्छे से जान ले जिसको इन बाताओं का ज्यान हो जाए जिसके अंदर ये नो माताएं आ जाए वही इस संसार में मानव है और ये नो माताई क्यों सुन रहे हैं क्योंकि ये जिसके जीवन में हैं उसी को इस कथा के द्वारा आनन्दी की प्राप्ति होने वाले हैं अब कहा गया कि ये माता हमें जन्म देती है और जन्म देकर के जितने भी इसके कर्टब हैं कर्म हैं उन्हें सभी का पालन करती हैं खुद रात भर जगती है और अपने बच्चों को सुलाते हैं खुद भूखे पेट रह जाएगी पर अपने बच्चों को पहले खिलाते हैं कि इतना समर्पन भला किसी और में होगा मां के अलावा कोई इतना त्याग नहीं कर सकता मैं भूखी होगी पर यादी उसके बाल भच्चों ने कहें दिया मैं मुझे भूख लगी है तो अपनी हिस्ते का अपने बच्चों को दे देती है एक चीज़ देखी है कि इस अंसार में कुछ जगे ऐसा भी है कि जहां जब यक्ति को भूख है तो उसको खाने को नहीं है परियाप्त है तब उसको भूंग में कुछ कि लोग ऐसे हैं जो भूग के कारण तडप रहे हैं कि हमें एक अन्य का मिल जाये तो ब्रामणों को हम भोजन कराते हैं गर-बुला बुला कर क्या ब्रामणों की घर में भोजन खत्म अन्य समाप्ट हो गया तो दूसरों के गर में खाने जाते हैं है ap also तो इससे किवल एक ज्ञान हमें प्राप्त होता है आप देखना ब्रामणों को भошं करते हो जब भी भूजन करेंगे थाल थाली में एक अन का दाना नहीं छोड़े को յरी थाली को ऐसे साफ कर देते जैसे हम जब थाली को मांजते हैं मांज कर साफ करते हैं जैसे थाली चमक जाती वैसे ब्राम्मण संद भोजन किया करते हैं क्योंकि अन्य की कीमत वही जान सकता है जिसने एक रात एक दिन भूख के कारण विताई हो और जिनको प्रयाप्त मिलता है वो अन्य की मूल्य नहीं समझता तो इस धर्ती पर रहकर कि धर्ती माता हमारे उपर इतना एहसान कर रही है इसलिए हमें अन्य का भी मूल समझना चाहिए तो इस पुराण में बतलाए गया कि मा स्वयम भूखे पेट रहकर के रात भर जाग करके अपनी संतान को सुलाती है उसका पेट पहले भरती है और अपना पेट बाद में भरती है ये हमारी जन्म देने वाली मा की महिमा है और मा की महिमा तो वहराज क्या कहें इस बाणी के द्वारा कहना बड़ा संभुरू है जिसके जीवन में मा है तो बड़ा शभाग साली है बड़ा ही भागवान है उनसे पूछो जिनके माभाप नहीं है उनसे पूछो और यदि ऐसे कोई व्यक्ति ना मिले जिनके माभाप नहों तो एक बार अनात आश्रम जाना उनकी वार्णी को सुनना वो कहते हैं कि तुम तो हमसे बड़े भागवशाली हो तुम्हारे माभाप तुम्हारे सांथ हैं हमें तो ये भी नहीं पता कि हमें जन्म किसने दिया है हम इतने दुरभावशाली हैं कि हम ये भी नहीं जानते हमारी माता कौन है हमारे पिता कौन है माबाप का साया है तो जब तक माबाप का साया इसलिए खूबो जुट करके उनकी सेबा कर लो जिनके भी पास अपने अपने माबाप है उनको भगवान मार भगवान की पूजा भले ही ना करो पर अपने मात पिता की पूजन जरूर कर लेना क्योंकि माबा इस संसार में सब कुछ है कि जिसके घर में माबाप यदी प्रशन नहीं रहते उस घर में अमारे ठाकुर जी बिराजमान होते ही ठाकुर जी कहते हैं जिस घर के माबाप यदी दुकी है उस घर से मैं भी चला जाता हूं मैं वहाँ पर वास नहीं करता और जिसके घर में यदी माबाप प्रशन है तो उस घर में स्वें भगवान विराजमान है आपको फिर बार बार 24 गंटे भजन करने की भी जरूरत नहीं है मात पिता को खुश कर लिया तो मान लीजिए कि साक्षा ठाकुर जी माराज आपके घर में विराजमान हो चुकी है इस प्रकार से कहा कि सबसे ज्यादा रिण यदि है हमारे उपर तो वह माबाप का है सबी रिणों को चुकाया जा सकता है पर मा के रिण को कभी नहीं चुकाया जा सकता मा के रिण का कोई मूले नहीं लगाया जा सकता आप कहें कि एक दो पडले हैं तरा जुके एक पडले में सोना रख दें और दूसरे पडले में मा को रख दें तो मा का पडला ही भारी होगा आप सोना कितना भी रख दें चांदी किती ही रख दें पैसे कितने ही रख दें पर उसका मुल्य नहीं लगाया जाते ये मां की मही मां का वह नहीं है भगवान श्री कृष्ण उस ग्वाला से कहते हैं कि हे ग्वाला देख मैंने अभी तुझे तीन मा के विश्ण में बतलाया यदि तेरे जीवन में ये तीनों मा हैं तो तु समझ लेना कि संसार में तुन मा नव है ये बात केवल भगवान श्री कृष्ण और उस भक्त के बीच हो रही है पर इस बात से हमें यान प्राप्त हो रहा है कि हमारे जीवन में ये सब है या नहीं है हम अपने मात विक्ता की सेवा कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे है ये धर्ती माता हमारे उपर इतना एहसान कर रही हम इसका एहसान चुका पा रहे हैं गव माता अमारे लिए इतना कर रही है उसके बाद हम कितना दे पार हैं जिदना वह हमारे लिए कर रही है, आज हम बड़तमान में देखें तो उसका एक प्रतिसद भी हम गव माता के लिए नहीं कर पार है यही कारण है पहले क्या था गव पुराण में बढ़नन है पहले समय में गव माता अधित थी भगवान श्री कृष्ण ने भी नौ लाख गई अपने सेवा में रखी थी कितनी सेवा की उनकी और भी अनिक विदवान हुए जिन्होंने कितनी सारी गव सेवा की तो पहले गव माता अधित थी और मानव कम थे आज क्या देख रहे हैं? आज इस संसार में मानव अधित हैं और गव माता कम है और सर्म की बात ये है कि इसके बाद भी हम गव शेवा ने कर पार, गव माता है जर्थी पर कम है, मान मं कितने अधिक हो गए हैं, पर उसके बाद भी शेवा नहीं उपर है, हम महलों में रह रहे हैं और हम गव मा को महलों से बाहर निकाल रहे हैं याद रखिएगा ये बात हमारे और आपके बीच की भी है लेकिन इस कथा में जो बाहर से लोग आ रहे हैं सुनने के लिए उनके लिए भी है कि आज हम यदि मा को घर से बहार निकाल रहे हैं तो एक दिन ऐसा भी आने वाला है कि आप भी उस घर से बहार निकलने वाला है इसलिए कहा गया कि मा का कर्ज हम कभी नहीं चुका सकते यह हुई हमारी जन्व देने वाली मा इसका यदि हम और वर्णन करते हैं तो इसकी बड़ी बहुत अधिक महिमा है जिसका मतलब कि यदि हम वर्णन करने के लिए बैठ जाएं तो यहां पर चार पांच गण टिकव निकल जाएंगे पता ही नहीं चलें इसलिए कहा गया है कि हम बड़ी संचिप्त रूप में इस कथा को श्रवन कर रहे हैं इसके जीव के जीवन में कहा कि नौ जो माताएं हैं यह जो हमने तीन वाता हैं सुनिए यह अगर हमारे जीवन में हैं तो समझ जाएं कि हम मानव हैं समय को भी ध्यान रखना पड़ेगा महाराज क्योंकि महाराज जीविक कथा आपको श्रवन कराएंगे और हम भी आपको कथा श श्री कृष्ण इस कथा के माध्यम से इस हमारे इस कल्यूग के जीवों को यह ज्ञान प्राप्त करा रहे हैं कि कि किसी के किसी का रिण चुकाना कि किसी की उपर यदि रिण चड़ाओ उसको चुकाना बड़ा है और इतने आशानी से कहा कि कि फहले कि क्या हुआ करता था है पहले के लोग के लिए करजा लेना होता में करजा किसी से लेना ओता था तो मौच के बाल को गिर्वी रखते थे किसके मूच के बाल को गिर्वी रखते थे कि भाईया हमें आपसे इतना करजा चाहिए है हम ये अपना बाल तुम्हारे पास गिर्वी रखके जा रहे है जब हमारे पास उतना पैसा हो जाएगा तो हम इसको उठा कर ले जाए कि आप मुच के बाल को गिरी क्यों रखते थे का भाए ये जो मुच होती है ये हमारी एज्ञत होती है ये सान होती है आप यदी इसको जूट माले तो आप पुरान में जाकर के देखें इक बार आप पुरान में जाकर के देखना पहले के समय में यही होता था मूच के बाल को गिरीभी रखके करजा लिया जाता था तो कहा कि एक बार एक बंजारा गया महान संत जी के पास और कहा महाराज जी और एक बात और संत महाराज को यह नहीं समझना कि इनके vậy स्थ नहीं होता यदि जो कुछ भी चाहिए जो सब कुछ संत महाराज नवेजski के पास ही मिलता है कि एक कजा लेसपाली पैसा लेना महाराज जी बाएं मा जी हम की tsaka करजा चाहिए कुछ पैसों की आवश्चक्ता है तो वो चाहिए अब कहा कि जो बंजारा लेने के लिए जा रहा था का उसके पास तो मूची नहीं थी तो फिर बाल कैसे गिर्भी रखता तो कहा कि गिर्भी रखने के लिए कुछ नहीं था तो उसने क्या किया एक कुट्ता थ नयत्किना हो तो हम कुछ पहले घृवियर रखतेigon उसके बाद हमें पैसे मिलते हैं तो कहा कि जिब भू बंजारा गया कुट्व लेकर महात्माजी से का महात्माजी कुछ कर रजा चाहिए का करजी के बदले में क्या है का मैं मेरे पास कुछ नहीं तो मैं कुट्टा लेकर के आयो इस कुट्टे को अपने पास रख लो जिस दिन मेरे पास पैसे हो जाएंगे उस दिन मैं इस कुट्टे को बापस ले जाऊंगा और आपको अपने पैसे बापस दे जाओंगा तो क्या हुआ महाराज जी ने उस कुत्ते को रख लिया और उस बंजारे को कुछ पैसे दे लिए अब बंजारा तो पैसे ले करके चला गया और बंजारे को जो कुछ भी काम था उसने उस पैसे के द्वारा उस काम को किया और अ अपने काम में लगा रहता अब जो महराज जी से पैसे लेकर आया था उनको जोडने में लग गया उनको जोड रहा था कि चलो महराज जी को से जो करजा लिया है उसको चुकाना है एक दिन की भाद क्या हुआ कि वो कुट्ता जिसका था वो बंजारा तो छोड़ कर चला गया अब लेकर कहते हैं कि जानवर भी हम से ज़्यादा समझदार होते हैं इंसानों से ज़्यादा यदि समझदार ही है आजकर तो जानवर होते हैं तो वो कुट्ता क्या किया जिस रस्सी में बंदा था उस रस्सी से बार बार छूट करके भाग रहा था और आखिर में उसने क् कि उस महात्मा जी के घर से कुत्ता छूट करके और दोल लगा करके बापस बंजारे के घर आगया। और जैसे बंजारे के घर आया, बंजारे ने देखा, कि ये कुत्ते को मैं महाराजी के पास रखके आया था। ये गिर्वी के रूप में रखा था ये वहां से भाग करा गया बंजारी ने बिना सोचे समझे एक लाठी को उठाया और उस कुत्ते को मारना शुरू किया इतना मारा इतना मारा इतना मारा कि कुत्ते का वहीं प्राणांत हो गया और कुत्ता मर गया कि अब उसके बाद जैसे कुट्टा मरा को कुट्टे के गले में क्या होती एक पट्टी बंदी होती है तो उस पट्टी में एक चिठी बंदी हुई थी कागज बंदा हुआ था तो उस चिठी को कुट्टी के मरनी के बाद उस बंजारे में उस चिठी को निकाला कुट्टी की पटी से और देखा कि उसमें क्या लिखा है तो बंजारा क्या पड़ रहा है उस चिट्टी में लिखा है और वो महराज जी की राइटिंग है जिसमें लिखा हुआ है क्या क्या पड़ता है कि हे बंजारा कहा जो कुट्ता तु मेरे पास छोड़ करके गया था उस कुट्ते को मैं तुझे तेरे पास छोड़ रहा हूँ क्यों कहा एक दिन की बात है मेरे घर में जितना भी सामान था वो चोरी हो गया था और चोरी हुआ तो जो चोर लेकर के गय थे उन्होंने गुफा के अंदर रख दिया था और जब गुफा के अंदर रखा तो कहा हम तो रात्री में सो रहे थे नहीं देख पाए कहा पर इंसान रात्री में सो जाता है पर कुट्ते रात्री में जागते है तो कहा कि इस कुट्ते ने देख लिया कि चोर कहां ले जाकर चोरों ने सामान रखा और इसने हमें बता दिया तो कहां जो कुट्टा तुम मुझे दे कर गया था आज कुट्टे के कारण हम लुटने से बच गए हमारा सामान हमें बापिस मिल गया कि इस खुसी में हम इस कुत्य को तुम्हारे पास छोड़ रहे तो जैसे यह उस बंजारे ने उस चिट्ठी को पढ़ा पर बंजारी के दिमाग में क्या था कि मैं तो महातमाजी के पास शोड़ कर आया था मैंने अभी करजा नहीं चुकाए और ये कुत्ता भाग कर आ गया अब जब कुद्धे मर चुका कुद्धा तब बंजारा उसका पश्चा ताप करता अब कहा कि क्या करूँ मुझसे तो ये बहुत बड़ा पाप हो गया तो बंजारे ने विचार किया कि गाउं के कुछ लोगों को बुलाया जाए गाओं के लोगों को बुलाया गया बिठाया गया और कहा गया बंजारा केता है भाईया मुझसे एक बड़ा पाप हो गया कहा क्या पाप हो गया कहा कि ये जो कुत्ता था कहा इसे में महात्मा जी के पास गिर्वी रख के आया था पर कहा गिर्वी रखा लेकिन ये कुत्ता भाग कर आया तो मुझे लगा कि ये महात्मा जी के पास से भाग आया है और मैंने अभी तब करजा नहीं चुका आया तो जैसे ही कहा कि मैंने ये विचार लाया और मैंने इसे मारा तो इसका प्राणान दो गया ये मर गया अब इस अपराद की मुझे क्या सजा मिले आप लोग इसका निर्ड़ाय करें गाओं के बड़े बड़े विद्वाने कत्रित थे उन्होंने कहा मां जी यदि आपको इस बात का पश्चाताप है आपने एक निर्दोस को मारा है तो आप एक काम करिए जिसे स्थान पर कुट्टा मरा है उस इस्थान पर उसकी समाधी बना दी तो उस बंजारे ने क्या किया एक गड़ा खोदा जहां पर कुट्टा मरा उसी स्थान पर उसकुत्ते को समाधी अब यहां पर कहा कि जिस इस्थान पर उसकुत्ते को समाधी दी उस इस्थान का नाम क्या पड़ तो ये कथा में वर्णन आता है जिस स्थान पर कुत्ते को समाधी दी गई उस स्थान का नाम है कुकुरामट क्या नाम है शायद आप परिक्रमा में जब आप लोग जाते हैं तो नर्मद परिक्रमा में शायद वो स्थान आता भी है कुक्कुरमट उसी स्थान की ये कथा का वर्णन है कि जिस स्थान परकुत्ते को समाधी दी तो महाराज ऐसा होता है कि यदि हमसे कोई पाप हो जाए कोई अपराद हो जाए हमें उस बात का ज्यान ना हो कि इस अपराद की क्या सजा है क्या दंड है तो इसके लिए हमें विद एक सिविलिंग व्राजमान है भगवान बोले नाथ की उस सिविलिंग पर अमावश्या की रात में एक लाल रंग का सांप आता है और उस सिविलिंग के ऊपर आ करके लिपट जाता है यह द्रश यदि किसी को देखना हो तो उस स्थान पर कुकुरा मट में रात्री व्यतीत करें अमावश्या की रात में तो कहाוכ कि यह जो साह पाता है ऐसा माना जाता है कि उसके अंदर शाक्षत भगवान बिराजमान रहते हैं और वह हमें अवश्या की रात में दर्शन देने के लिए आते हैं तो आज भी हमें ये प्रमान मिल रहे हैं कि भगवान की अमारी मा की कितनी महिमा है तो इस प्रकार से कथाओं का वर्णन हमें देखने को प्राप्त हो रहा है कहा जिसके उपर मा की कृपा बनी रहती है संत माराज की कृपा बनी रहती है कहा उसका बड़े से बड़ा दुस्मन भी बाल भी बांका नहीं कर सकता बहले ही आपकी जीवन में आपका कितना भी बड़ा दुस्मन आ जाए लेकिन यदि आपके ऊपर इन माओं की कृपा है गव माता की कृपा है तो आप समझ जाना कि आपका कोई कुछ बिगारने वाला नहीं और ऐसा कहा जाता है कि यदि आप से आपकी जीवन में बहुत अधिक पाप हो जाए पाप कैसे छोटे मोटे पाप तो सभी जीवन में करते रहते हैं पर कभी गव हत्या लग जाए क्या हो जाए गव हत्या लग जाए अब कहा गया कि गव हत्या करना सबसे बड़ा पाप है जिसके अंदर शभी देवी देवता विराज मान हैं और उसकी हत्या यदि हम कर रहे हैं तो आप ये मान लिजे कि इस अंसार में रहकर के हम ये जो 53 करूर देवी देवता उनको एक देखते हैं इस संसार में इतनी दुस्ट लोग हैं दुराचारी हैं कि अगर घर के सामने गाया करके खड़ी हो जाए तो उससे पहले डंडा लेकर खड़े हो जाते हैं गाय को मारने के लिए बलके उनको यह नहीं पता है कि इसी गाय की द्वारा इसी गाय की कारण आप इस धर्ती पर जीवित है बिना दूद की चाय पी के बताएं तब जाने बिना दूद की चाय नहीं पी सकते खीर भी खाने को चाहिए, मिठाई भी खाने को चाहिए तो इन सब के लिए दूद की आवश्यक्ता पड़ पी है न जो गाय माता के लिए यदी लाटी लेकर के खड़ा होता है उसको भी अपने बढ़ा पे में कोई सहारा देने वाला नहीं बचता फिर वो भी लाटी टेक कर जितना हो सकता है लाटी टेक कर चलते जाता है पर जुँ आज क्या देक हैं व्यक्ति, मंस का सेवन करते हैं, तो आज क्ल हम देख're है कि व्यक्ति गुव माताओं को कसाहीं खाने में छोड़ कर गयाते हैं लोग मंस के लिए, तो इतना बड़ा पाप और यदि हम यह देख रहे हैं इसको जान रहे हैं तो कहीं न कहीं हम भी इस पाप के भागीदारी हैं क्योंकि हम उसके लिए आवाज नहीं उठा पा रहे हैं हम उस गव माता के प्रति कुछ कर नहीं पा रहे हैं तो हम भी पाप के भागी हुए कि नहीं हुए भले आप पहले अपने मन में सोच लेते हैं कि ये समस्या का समधान आप नहीं कर सकते नहीं कर सकते वो अलग बात है पर प्रयास भी ना करें ये सबसे बड़ा अपराद है इसलिए कभी यदि ऐसा होते हुए देखते हैं सेहरों में अक्षन ऐसे देखने को मिलता है कि लोग गाड़ियों में भरके और गाड़ियों को पैट करके और फिर गव माता उगको कसाई खाने छोड़कर ठोड़ने चाते हैं और यदि इस संसार में रह करके जिस व्यक्ति ने इस मा की सेवा कर ली समझ जाएगा कि आपने अपना इस्थान स्वर्ग में बना देगा इसलिए आज हमें गव गथा सुनना पड़ रहा है क्योंकि गव गथा की महिमा व्यक्ति नहीं समझ पा रहा है गव सेवा करना छोड़ दिया अपने सुख के कारण और जैसा कि अभी हमने सुना यदि सुख है भाई आज सुख हो आज आनन्द में हो तो कल आपका प्रीत समय भी आएगा इसलिए आज यदि हमें इस बात का ज्यान हो रहा है तो इससे सतर को हो जाएए तो इस प्रकार से हमें वर्नन मिल रहा है अब कहा गया भाई दीन माताओं के विसे में तो बहुत सुन लिया हैं अब चौति माता भी बता दी अच्छा क्या है कथा को यहीं विराम दें या फ कौन कौन जानना चाहता है हमने का कि नौ माता है व्यक्ति के जीवन में होना चाहिए और जिसके जीवन में है वही मानव है जिसके जीवन में नहीं है वो दानव है दानव मतलब अपने आपको फिर रावड कि जैसे कर्मों के समान मान लेना अब कौन कौन जानना चाहता है कि उसके जीवन में यह चोंथी मा है कि नहीं, यहाथ उठाना पड़ेगा, वहीं सर्म के कारण जो नहीं उठा पा रहे वो कान बंध करना, तो वाई, चोंथी जो मा है, वो कौन है? वो है हमारी गंगामा, जो अजो धर्टी पर है, प्रभाहित हो रही है, कौन सी मा है? गंगामा पहनी माता थी गव माता दूसरी मा धर्ती माता तीसरी मा अरे बोलना पड़ेगा ये सही नहीं कौनसी मातीसरी जन में देने वाली मा और चौती माता कौनसी है गंगामा जो आज